हाय फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम लोग Life during Gupta Age देखेंगे। Ancient History के लास्ट लेक्चर में हमने Gupta Period को डिस्कस किया था। Gupta Period में हमने इंपॉर्टेंट रूलर्स देखा था, गुप्ता रूल के दौरान कौन-कौन से इंपॉर्टेंट रूलर्स थे, और Gupta Period का डाउनफॉल भी हमने लास्ट लेक्चर में डिस्कस किया था। आज के इस वीडियो में हम लोग Gupta Period के दौरान administration, society, trade, literature, science, art and architecture ये सब डिस्कस करेंगे, क्योंकि Gupta Period को Ancient India का Golden Age कहा जाता है। ठीक है, Golden Age इसलिए कहा जाता है क्योंकि इस दौरान सोसाइटी, आर्ट, लिटरेचर, साइंस ये सब बहुत ज़्यादा डेवलप की थी। ठीक है, तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले बता दूं, मेरा नाम है आकाश और आप देख रहे हैं BackBenchersGuru. अगर आप हमारे चैनल पे नए हो तो चैनल SUBSCRIBE कर लो और नोटिफिकेशन का बेल आइकन प्रेस कर लो ऐसे ही एजुकेशनल वीडियोस के लिए। पहले हम लोग समझेंगे Gupta Period के दौरान एडमिनिस्ट्रेशन कैसी थी। Gupta Period आपको पता होगा, एक बार फिर से बता दूं, 310 एडी से लेके 550 एडी तक गुप्ता रूल चला था। इसमें बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट रूलर्स आए थे। अगर आपने वो वाला वीडियो नहीं देखा है तो इस वीडियो के बाद जाके देखिए, आई बटन में है। तो गुप्ता रूल एक large part of the Indian subcontinent पे इन्होंने रूल किया था और इन्होंने पॉम्पस टाइटल यूज किए थे गुप्ता किंग्स ने। पॉम्पस टाइटल जैसे परम भट्टारका, महाराज धीराज, परमेश्वरा, परम भगवता, ये आपको गुप्ता किंग्स को गॉड से कंपेयर किया जा रहा है। इसका एक रीजन ये है कि गुप्ता रूलर्स जो थे वो वैश्य ओरिजिन के थे, इसलिए उनके अपने रूल को लेजिटिमाइज करने के लिए ऐसे टाइटल से, ऐसे पॉम्पस टाइटल से बुलाते हैं। ठीक है, Gupta Period का एडमिनिस्ट्रेशन हाईली डिसेंट्रलाइज मिलेगा। काफी सारे फ्यूडल लॉर्ड्स आपको देखने को मिलेंगे जो ये अपने लोकल प्रोविंसेस को, माइनर प्रोविंसेस को रूल करते हुए दिखेंगे। ठीक है, सिविल और क्रिमिनल लॉ इस दौरान हाईली डिमार्केटेड था, क्लियर कट प्रावधान था, क्लियर कट सजा थी। Gupta Period के दौरान कुमार मत्य या कुमार मत्याज आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट ऑफिसर देखने को मिलेंगे। लेकिन Gupta Period की ब्यूरोक्रेसी मौर्यंस के जैसी इलेबोरेट नहीं थी। मौर्यन ब्यूरोक्रेसी क्या थी? हर जगह एक सेपरेट ऑफिशियल, हर काम के लिए एक सेपरेट ऑफिसर इंचार्ज देखने को आपको मिलता था। लेकिन ऐसी आपको Gupta Period में देखने को नहीं मिलेगी आजकल, क्योंकि स्टेटमेंट वाले क्वेश्चंस बहुत ज़्यादा आते हैं, इसलिए ये आपको जानना ज़रूरी है। तो इसका एक रीज़न इलेबोरेट ब्यूरोक्रेसी के ना होने का रीज़न था क्योंकि ये फ्यूडल सोसाइटी बहुत ज़्यादा फ्यूडल लॉर्ड्स आपको इस दौरान देखने को मिलेंगे। तो फ्यूडल होने के कारण ये ऑफिसेस हेरिडिटरी थी, वंशानुगत थी। फ्यूडल लॉर्ड्स आपको शासन करते दिखेंगे, ग्राम में एल्डर्स आपको शासन करते दिखेंगे। तो ये हेरिडेटरी नेचर के कारण क्या हुआ कि रॉयल कंट्रोल कम होता चला गया और ये भी वन ऑफ द रीजंस है Gupta Empire के डाउनफॉल का। Gupta Empire को फर्दर डिवाइड किया गया था प्रोविंसेस में, और प्रोविंसेस को देश, राष्ट्र या भुक्तीज बोला जाता था। मेनली भुक्तीज ही आपको याद रखना है। तो भुक्तीज किसको बोलते थे? जो अंपायर को प्रोविंसेस में डिवाइड किया गया था उन प्रोविंसेस को भुक्तीज बोलते थे, और भुक्तीज के हेड को उपारिका बोलते थे, ये याद रखिएगा। फिर प्रोविंसेस को फर्दर डिवाइड किया गया था डिस्ट्रिक्ट में, तो डिस्ट्रिक्ट को प्रदेश या फिर विषय बोला जाता था। डिस्ट्रिक्ट को क्या बोला जाता था? प्रदेश या विषय। और डिस्ट्रिक्ट के हेड को, विषय के हेड को क्या बोलते थे? विषयपति। ठीक है, काफी एग्जाम्स में पूछता है, याद रखिएगा। तो विषय के हेड को क्या बोलते थे? विषयपति। और फिर डिस्ट्रिक्ट को फर्दर डिवाइड किया गया था विथीज में। विथीज क्या थे? बहुत सारे गांवों का एक क्लस्टर था विथीज। और फिर विथीज को डिवाइड किया गया था विलेजेस में। विलेजेस को ग्राम भी बोलते थे। ठीक है, तो सबसे ऊपर क्या था? प्रोविंसेस। प्रोविंसेस के हेड को उपारिका, फिर प्रोविंसेस के बाद डिस्ट्रिक्ट, डिस्ट्रिक्ट को क्या बोलते थे? विषय। विषय को फिर डिवाइड किया गया था विथीज में और विथीज को ग्राम में। आप अपने स्क्रीन पे देखो, ठीक है, तो ये चीज आपको याद रखनी है। फिर आते हैं कि विलेज हेडमैन का रोल काफी इंपॉर्टेंट था। विलेज हेडमैन विलेज के एल्डर्स के साथ मिलके विलेज को देखते थे, विलेज के प्रशासन को संभालते थे और उनके मर्जी के बिना कोई भी लैंड ट्रांजैक्शन विलेज में हो नहीं सकती थी। आपको हर जगह एक फ्यूडल सोसाइटी की झलक देखने को मिलेगी, क्योंकि Mauryan Empire में bureaucracy इलेबोरेट थी, आपको ऑफिसर्स देखने को मिलेंगे, यहाँ आपको फ्यूडल सोसाइटी देखने को मिलेगी। और विलेज हेडमैन जो गांव के एल्डरली पीपल थे, बड़े बुजुर्ग थे, उनकी मदद से ग्राम का एडमिनिस्ट्रेशन संभाला करते थे। ठीक है, और आपको Gupta Period के दौरान ब्राह्मणास को या फिर प्रीस्ट को बहुत सारे लैंड ग्रांट देखने को मिलेंगे, जो कि सातवाहना पीरियड के दौरान डेक्कन में स्टार्ट हुआ था। डेक्कन में सातवाहना पीरियड में क्या स्टार्ट हुआ था कि ब्राह्मण को लैंड ग्रांट्स मिलते थे और लैंड ग्रांट्स के साथ साथ उनको वहाँ का टैक्स कलेक्शन करने का भी पावर मिलता था। तो ये जो प्रैक्टिस सातवाहना किंगडम के दौरान स्टार्ट हुई थी, Gupta Period में काफ़ी प्रोमिनेंट हो गई थी। प्रिस्टली क्लास को काफ़ी सारे कंसेशन मिले, लैंड ग्रांट्स तो दिए ही जाते थे, land grants free of tax भी होते थे, वहाँ पे क्रिमिनल को पनिश करने का भी उनको अधिकार मिलता था और बिना उनकी मर्जी से रॉयल एजेंट्स भी उसमें एंटर नहीं कर पाते थे। तो उनको काफ़ी ज़्यादा प्रिस्टली क्लास को, रिलीजियस फ्यूडेटरीज को काफ़ी ज़्यादा पावर मिले हुए थे। और अग्रहारा की वजह से, अग्रहारा ऐसी प्रैक्टिस थी जिसके तहत किंग या नोबलमैन रिलीजियस पर्पसेस के लिए लैंड ग्रांट्स देते थे, एक प्रिस्ट को भी या फिर बहुत सारे प्रिस्ट को एक साथ लैंड ग्रांट्स देते थे। तो इससे एक तरह से बोला जा सकता है अग्रहारा प्रैक्टिस की वजह से प्रिस्टली क्लास को काफ़ी ज़्यादा फायदा हुआ और इससे इनकी इकोनॉमी पे भी Gupta Period में गुप्ता इकोनॉमी पे भी काफ़ी ज़्यादा असर पड़ा था इसका। इस दौरान आपको बहुत सारे ट्रेडर्स और मर्चेंट गिल्ड्स देखने को मिलेंगे, जैसे वैशाली में ट्रेडर्स और मर्चेंट्स का गिल्ड हुआ करता था, मंदसौर मालवा में, इंदौर में सिल्क वीवर्स का गिल्ड हुआ करता था और बुलंदशहर उत्तर प्रदेश में आपको ऑयल ट्रेडर्स का गिल्ड देखने को मिलेगा। गिल्ड्स को बहुत सारे पावर थी, इम्यूनिटी थी और उनको अपने अफेयर्स और अपने लॉ बनाने की भी छूट थी। तो ये गिल्ड्स काफ़ी इंपॉर्टेंट है। Gupta Period का रूल यूपी, बिहार, मध्य प्रदेश के अलावा बहुत large part of the Indian subcontinent में था, लेकिन इनका इन्फ्लुएंस उधर काफ़ी कम था। उनका जो रूल था ये यहीं तक सीमित था, आसपास के रीजन में। आप मैप में देखो एमपी, बिहार, यूपी, बाकी सारी जगहों पे इन्होंने बाकी जो फ्यूडरेटरीज थी उनको रूल करने की छूट दी थी, लेकिन फ्यूडरेटरीज को बदले में अपनी सॉवरेनिटी, अपनी संप्रभुता गुप्ता किंग्स के सामने रखनी पड़ती थी। अपनी बेटियों को गुप्ता रूलर्स के, गुप्ता किंगडम के प्रिंसेस से शादी करानी पड़ती थी और एक रॉयल चार्टर मिलता था उनको, जो आसपास की रॉयल फ्यूडेटरीज हैं उनको एक चार्टर लेना पड़ता था जिससे वो रूल करते थे। ठीक है, तो ये फ्यूडल वसाल फ्रिंज पे रूल करते थे। तो इन सब चीज़ों से क्या महसूस होता है कि पॉलिटिकल सिस्टम फ्यूडल था, सामंतवादी सिस्टम था गुप्ता रूल के दौरान। अब आते हैं ट्रेड एंड इकोनॉमी कैसी थी उस पीरियड में। तो गुप्ता को large number of gold coins issue करने के लिए जाना जाता है, जिनको दिनार्स या दिनारास भी बोलते हैं। ठीक है, तो गुप्ता किंग्स को large number of gold coins issue करने के लिए जाना जाता है। लेकिन यहाँ पे आपको तीन चीजें जाननी जरूरी है, एग्जाम्स के लिए काफी इंपॉर्टेंट है, कि गुप्ता का जो कॉइन था वो कुषान्स गोल्ड कॉइन के इतना प्योर नहीं था, तो गुप्ता का गोल्ड कॉइन प्योरिटी में कम था। और गुजरात के कॉन्क्वेस्ट के बाद गुप्ता किंग्स ने सिल्वर कॉइन इशू करना चालू कर दिया था। जो गुप्ता रूलर सबसे पहला सिल्वर कॉइन इशू करने वाले थे वो थे चंद्रगुप्त विक्रमादित्य। तो Chandragupta Vikramaditya was the first ruler to issue silver coin, ये बात भी आपको याद रखनी चाहिए। नेक्स्ट है कि Gupta Period में आपको कॉपर कॉइन बहुत कम संख्या में देखने को मिलेंगे। तो इससे क्या साबित होता है कि जो यूज ऑफ मनी था वो कॉमन पीपल तक पहुंच नहीं पाया। कुषांस में ये पहुंचा था, लेकिन Gupta Period में जो कॉपर कॉइन की कमी देखने को मिलती है, इससे आपको क्या पता चलता है कि जो आम लोगों में था वो यूज ऑफ करेंसी वो उतना प्रचलित नहीं था। नेक्स्ट आते हैं कि लॉन्ग डिस्टेंस ट्रेड जो था रोमन्स के साथ वो कम हो गया था। क्यों कम हो गया था? क्योंकि 550 एडी में रोमन्स को सिल्क बनाने की कला आ गई थी। कहां से सीखी थी उन्होंने? रोमन्स ने चाइनीज से। तो हमारे सिल्क को लेना उन्होंने रोमन्स ने कम कर दिया, तो इसीलिए हमारा रोमन्स के साथ ट्रेड डिक्लाइन हो गया। ठीक है, अब आते हैं नेक्स्ट चीज क्या थी ट्रेड के बारे में इंपॉर्टेंट, कि जैसा कि मैंने आपको बताया बहुत सारे लैंड ग्रांट्स दिए जाते थे प्रीस्ट को, ब्राह्मण को। तो इससे क्या हुआ, नए नए लैंड दिए गए तो नई नई जगह पे एग्रीकल्चर का कॉन्सेप्ट फैला, ठीक है। जैसे ट्राइबल एरियाज ऑफ मध्य प्रदेश में जहाँ पे ट्राइबल सोसाइटी रहती थी, उनको एग्रीकल्चर की कला, कृषि की कला कौन किसने सिखाई, ये जो प्रीस्ट जाते थे तो इनसे उन्होंने कृषि की कला सीखी। और बहुत सारे वर्जिन लैंड जिनको कभी यूज नहीं किया गया था वो ब्राह्मण्स के अंडर, प्रीस्ट के अंदर आ गए। तो ये थी ट्रेड एंड कॉमर्स की बात, इकोनॉमी की बात। अब आते हैं सोशल डेवलपमेंट क्या हुए इस दौरान। तो सोशल डेवलपमेंट में ब्राह्मणा सुपरमेसी को कंटिन्यू रखा गया Gupta Period में, और कई जगह पे यह भी बोला जाता है कि ब्राह्मणा सुपरमेसी काफ़ी बढ़ गया और उनको जैसा कि मैंने आपको बताया लैंड ग्रांट्स दिए जाते थे लार्ज नंबर में, और ब्राह्मण को काफ़ी सारे प्रिविलेज भी मिलते हैं, जो कि हम लोग कहाँ से देखने को मिलता है, ये सब प्रूफ नारदा स्मृति से देखने को मिलता है। नारदा स्मृति एक लॉ बुक थी नारद की, जो कि फिफ्थ सेंचुरी एडी में, जिससे प्रूफ मिलता है कि ब्राह्मणों को काफ़ी सारे प्रिविलेज और इम्यूनिटी मिलती थी। सेकेंड है कि यहाँ पे जो भी बाहर से क्षत्रिय या बाहर से ट्राइब्स आती थी उनका कोई रिलीजन नहीं था, तो वो इंडिया के कास्ट सिस्टम में ही एसिमिलेट हो जाते थे, इंडिया के ही कास्ट सिस्टम में मिल जाते थे, उनको अलग-अलग कास्ट में रखा जाता था। जैसे कि हुन का एग्जाम्पल है, हुन को, हुन जो बाहर से आए थे उनको one of the 36 clans of Rajput बोला गया। शूद्र और विमेन का पोजीशन इंप्रूव हुआ सोसाइटी में, शूद्राज और वुमेन का पोजीशन इंप्रूव हुआ सोसाइटी में, उनको रामायणा और महाभारत और पुराण सुनने का परमिशन मिला और उनको कृष्णा को भी वर्शिप करने का परमिशन मिला। कृष्णा जो है इस पीरियड में इंपॉर्टेंट गॉड के रूप में आपको दिखेंगे, क्योंकि कृष्णा बोलते हैं कि कोई भी कास्ट का आदमी हो मेरी पूजा कर सकता है, तो इसीलिए विमेन और शूद्र आपको कृष्ण की पूजा करते हुए देखने को मिलेंगे और शूद्र का पोजीशन इंप्रूव हुआ सोसाइटी में, याद रखिएगा। और शूद्र को एग्रीकल्चर एक्टिविटी में लगाया गया और उसके बाद से उनको एग्रीकल्चरिस्ट के रूप में जाना जाने लगा। लेकिन जहां की शूद्र का पोजीशन इंप्रूव हुआ, अनटचेबल्स का कंडीशन और डिटोरिएट होता चला गया। अनटचेबल्स कौन थे? चांडाल्स, ठीक है। चांडाल्स का पोजीशन और खराब होता चला गया और इतना खराब होता चला गया कि जो फॉरेनर फाहिन चंद्रगुप्त विक्रमादित्य के टाइम में आया था, फाहिन एक चाइनीज ट्रैवलर था जो कि चंद्रगुप्त द्वितीय या चंद्रगुप्त विक्रमादित्य के टाइम पे आया था, उसने अपनी टूर में इनके खराब कंडीशन का जिक्र किया है, ठीक है। तो चांडाल्स अनटचेबल्स के रूप में जाने जाते थे, उनका काम था मीट और फ्लेश गंदगी उठाने का काम, और जब भी वो शहर में आते थे उनको पहले से अनाउंस करना पड़ता था, लोग उनसे दूरी बना के रखते थे क्योंकि उनको अनटचेबल्स माना जाता था। तो चंडाल्स का कंडीशन बहुत ज़्यादा डिटोरिएट होता चला गया। जैसा कि मैंने आपको बताया कि विमेन का कंडीशन इंप्रूव हुआ, उनको रामायणा और महाभारत सुनने की आज़ादी मिली जैसे शूद्र को मिली, और उनको कृष्ण की पूजा करने का मौका मिला।
लेकिन आपको Gupta Period में ही सती का, सती प्रथा का पहला एग्जाम्पल देखने को मिलता है। सती प्रथा में आपको पता होगा कि पति के मरने के बाद पति के साथ स्त्रियों को भी जला दिया जाता था। तो ये इसका पहला एग्जाम्पल 510 एडी में आपको सती का Gupta Period के दौरान ही देखने को मिलता है। अब आते हैं रिलीजन की बात करते हैं। स्टेट ऑफ बुद्धिज्म, बुद्धिज्म को रॉयल पैट्रोनेज नहीं मिला, जैसा कि मौर्यन रूल के दौरान, मौर्यन किंग जैसे अशोका के दौरान खास करके बुद्धिज्म का काफ़ी विस्तार हुआ। फिर कनिष्क के दौरान बुद्धिज्म का काफ़ी रॉयल पैट्रोनेज मिला था, संरक्षण मिलता था किंग के द्वारा, लेकिन वो आपको यहाँ पे देखने को नहीं मिलेगा। इसका मतलब ये नहीं कि उनको परसिक्यूट किया जाता था। गुप्ता रूलर्स बहुत टॉलरेंट थे, हालांकि उतना पैट्रोनेज नहीं मिला, फिर भी बुद्धा स्तूपाज, विहाराज और नालंदा जो कि कुमारगुप्त वन के दौरान आपको देखने को मिलेगा, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट बुद्धिस्ट लर्निंग का सेंटर था, वो भी इस दौरान डेवलप हुआ था। यहाँ पे आपको ओरिजिन और ग्रोथ आपको मिलेगा भगवतिज्म का। इस दौरान आपको भगवतिज्म का बहुत ज़्यादा, भगवतिज्म और वैष्णविज्म का बहुत सारा प्रसार प्रसार देखने को मिलेगा। विष्णु प्लस नारायणा दोनों की पूजा करने वाले लोग एक हो गए बाद में, उसी को भगवतिज्म कहा जाता था। नारायणा हालांकि एक ट्राइबल गॉड थे, ट्राइबल पीपल के गॉड थे, तो इन दोनों को मिला के एक नया सेक्ट बनाया गया भगवतिज्म। इसमें काफ़ी सारे आपको लोग नॉनवेज मतलब मांसाहारी खानों का आपको त्याग करते हुए देखने को मिलेंगे और इसमें आपको विष्णु की भक्ति, कृष्णा की भक्ति देखने को मिलेगी। तो ये एक नया सेक्ट उभर के आया और इसमें आपको 10 अवतार जो थे विष्णु के, विष्णु के 10 अवतार की चर्चा आपको देखने को इसी दौरान मिलेगी। और इसमें आपको भक्ति, जो कि भक्ति का मतलब क्या होता है, लविंग डिवोशन और अहिंसा आपको देखने को मिलेगा, क्योंकि एग्रीकल्चर सोसाइटी के लिए पशुओं को मारना मतलब गैर जरूरी था, तो ये आपको रिलीजन में भी देखने को मिलेगा। तो नारायणा और विष्णु की भक्ति मिला के ये भगवतिज्म और वैष्णविज्म आपको इस दौरान उभर के आता हुआ देखने को मिलेगा। ये भगवत गीता, विष्णु पुराण, विष्णु स्मृति, आपको विष्णु एक इंपॉर्टेंट गॉड के रूप में देखने को मिलेंगे और विष्णु के ही अवतार थे श्री कृष्ण, वासुदेव कृष्ण या श्री कृष्ण। और आइडल वर्शिप आपको यहाँ पे काफी ज्यादा देखने को मिलेगा, ठीक है। हालांकि कुछ गुप्ता शिव की भी भक्त थे, शिव को गॉड ऑफ डिस्ट्रक्शन भी बोला जाता है, लेकिन वो बाद में आए। पहले के रूलर्स जो थे वो विष्णु की पूजा करते आपको देखने को मिलेंगे और आइडल वर्शिप करते हुए देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो अब रिलीजन के बाद आते हैं आर्ट पे। तो Gupta Period को golden age of ancient India कहा जाता है। ये बात सही नहीं होगी इकोनॉमिक फील्ड के रेस्पेक्ट में, इकोनॉमिक फील्ड उतनी अच्छी नहीं थी, लेकिन इस दौरान आर्ट का काफ़ी ज़्यादा डेवलपमेंट हुआ, लिटरेचर का काफ़ी ज़्यादा डेवलपमेंट हुआ। तो आर्ट में आपको पेंटिंग्स देखने को मिलेगी। अजंता में पेंटिंग्स है, अजंता केव्स जो कि हैं महाराष्ट्र में, और बाघ केव्स में मध्य प्रदेश में जो बाघ केव्स हैं उसमें आपको पेंटिंग्स देखने को मिलेगी। और इसी दौरान आपको काफ़ी सारे हिंदू टेम्पल्स का, हिंदू टेम्पल आर्किटेक्चर का, टेम्पल आर्किटेक्चर का डेवलपमेंट देखने को मिलेगा। जैसे दशावतार टेम्पल देवघर झांसी में, Laxman temple of Sirpur, Vishnu temple और वराह टेम्पल ऑफ एरन। तो ये सब आपको नगर स्टाइल आर्किटेक्चर देखने को मिलेगा, ठीक है। तो ये सब टेम्पल काफ़ी इंपॉर्टेंट है, एग्जाम्स में पूछे भी जाते हैं, ठीक है। और स्तूपाज में आपको Dhamek stupa of Sarnath, Ratnagiri stupa of Orissa, Mirpur Khas Sindh में, ये सब स्तूपा भी डेवलप हुए थे। और स्कल्पचर में the bronze image of Buddha near Sultanganj Bhagalpur, ये ब्रॉन्ज इमेज काफ़ी ऊंचा है, करीब दो मीटर ऊंचा है, ठीक है। तो ये काफ़ी ऊंचा ब्रॉन्ज इमेज है बुद्धा का, भागलपुर सुल्तानगंज में मिला था। और सारनाथ और मथुरा में भी आपको काफ़ी सारे बुद्धा के स्कल्पचर देखने को मिलेंगे। और यहाँ पे महायान बुद्धिज्म जो कि उतनी ज़्यादा ग्रो नहीं की, और आइडल वर्शिप का आपको नमूना देखने को मिलेगा। फिर इसमें आपको विष्णु के इमेज, शिवा के इमेज और बहुत सारे हिंदू गॉड के इमेज आपको देखने को मिलेंगे। और इन इमेज में एक चीज़ कॉमन आपको देखने को मिलेगी कि एक सेंट्रल फिगर हुआ करता था और बाकी सारे गॉड्स उसके आसपास होते थे, ठीक है। तो एक सेंट्रल गॉड उनको बड़ा करके दिखाया जाता था। तो ये सोसाइटी में एक असमानता भी दिखाती है, ठीक है। और अजंता पेंटिंग्स के बारे में आपको बता ही दिया। अजंता पेंटिंग्स में various events in the life of Gautam Buddha और जातका टेल्स के बारे में आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। और आते हैं आर्किटेक्चर में उतना इंपॉर्टेंट नहीं था, लेकिन उत्तर प्रदेश में कुछ स्टोन टेम्पल और भीतर गांव कानपुर में ब्रिक टेम्पल्स, भीतरी गाजीपुर में आपको कुछ टेम्पल्स देखने को मिलेंगे, ठीक है। अब आते हैं लिटरेचर में। तो लिटरेचर में यहाँ पे आपको दो तरह के लिटरेरी वर्क देखने को मिलेंगे, एक रिलीजियस और दूसरा सेकुलर। दोनों तरह की रिलीजियस वर्क आपको देखने को मिलेगी। जैसे रिलीजियस वर्क में रामायणा और महाभारता जो कि फोर्थ सेंचुरी एडी में जाके कंपाइल हुई। रामायणा के बारे में आपको सब पता है कि दशरथ के बेटे थे राम, उन्होंने उनकी जो कैकेयी माता थी उनके बोलने पे चौदह वर्ष का वनवास हुआ। तो ये सोसाइटी में एक बेटे का क्या रोल है, एक संस्कार का क्या रोल है, ये दिखाता है। फिर महाभारता में कौरवों और पांडवों के बीच की लड़ाई आपको देखने को मिलेगी।
इसी दौरान आपको वायु पुराण, विष्णु पुराण, मत्स्य पुराण, बहुत सारे पुराणों का कंपाइलेशन भी देखने को मिलेगा। महाभारत का ही एक हिस्सा आपको भगवत गीता के रूप में देखने को मिलेगा और काफ़ी सारे लॉ बुक्स भी आपको देखने को मिलेगी, काफ़ी स्मृति आपको देखने को मिलेगी, सोसाइटी के रूल्स, इकोनॉमिक रूल जैसे नारदा स्मृति मैंने आपको बताया। नारदा स्मृति के साथ साथ याज्ञवल्क्य स्मृति, कात्यायन स्मृति, ये दोनों इंपॉर्टेंट हैं। और लिटरेचर में ही, रिलीजियस लिटरेचर में बुद्ध घोष, बुद्ध घोष इंपॉर्टेंट है और दिगांगा इंपॉर्टेंट है लिटरेचर वर्क में, बुद्धिस्ट लिटरेचर में खास करके। तो ये थी रिलीजियस वर्क की बात। इसमें बहुत ही शानदार सेकुलर वर्क भी आए हैं, उसमें से सबसे फेमस है मुद्रा राक्षस और देवी चंद्रगुप्तम विशाखा दत्त की। एग्जाम्स में बहुत ज़्यादा पूछा जाता है, याद रखिएगा। ये विशाखा दत्त का ड्रामा था। फिर आते हैं कालिदास, एक इंपॉर्टेंट कवि के रूप में उभर के आए हैं। चंद्रगुप्त विक्रमादित्य के वन ऑफ द नवरत्न थे कालिदास। तो कालिदास के जो ड्रामा थे वो भी काफ़ी इंपॉर्टेंट थे और इनको इंटरनेशनल रिकॉग्निशन भी मिला है। मलविका अग्निमित्रम, विक्रमोर्वशीयम और अभिज्ञान शाकुंतलम, ये कालिदास के ड्रामा इंपॉर्टेंट हैं। फिर पोएट्रीज भी काफ़ी ज़्यादा लिखी थी कालिदास ने, जिसमें ऋतु संहार, मेघदूत, रघुवंशम और कुमार संभवम, ये पोएट्री कालिदास की इंपॉर्टेंट है। अदर वर्क्स में आते हैं उसी दौरान मृच्छकटिका, ये शूद्रक के द्वारा लिखी गई थी। एग्जाम्स में मैचिंग के रूप में आ सकता है या डायरेक्ट क्वेश्चन भी आ सकता है। तो मृच्छकटिका शूद्रक, कामसूत्र बाई वत्स्यायन, पंचतंत्र बाई विष्णु शर्मा और जो 13 प्लेज भाषा ने लिखी थी वो भी इंपॉर्टेंट है। भाषा या हिंदी में बोले तो भास, तो भास की स्वप्न वासवदत्तम और चारुदत्तम ये इंपॉर्टेंट है। 13 प्ले लिखे थे, उसमें से 3-4 इंपॉर्टेंट है, वो आपको याद रखना है। Amar Kosh by Amar Singh, Amar Singh was one of the 9 jewels, ये भी चंद्रगुप्त विक्रमादित्य के नवरत्नों में से एक थे, तो उनके द्वारा लिखी गई अमर कोश भी थी। तो आप देखोगे कि लिटरेरी वर्क में काफी ज्यादा काम हुआ था, ये भी वन ऑफ द रीजन है कि Golden Age बोला जाता है Gupta Period को। और इन आप ड्रामा में देखोगे कि संस्कृत जो है वो हाई क्लास के लोग यूज करते हैं और विमेन और शूद्र जो हैं वो जो आम लोगों की भाषा है वो प्राकृत यूज करते आपको मिलेंगे। तो संस्कृत Gupta Period में कोर्ट लैंग्वेज भी हुआ करती थी और संस्कृत काफी ज्यादा फ्लरिश किया था Gupta Period के दौरान। और मोस्ट ऑफ द ड्रामाज जो थे वो कॉमेडीज थे, मोस्टली रोमांटिक कॉमेडीज थे, ट्रेजेडीज नहीं थी। लिटरेचर वर्क के बाद अब आते हैं साइंटिफिक वर्क में। इस पीरियड के दौरान जो एस्ट्रोनॉमी और मैथमेटिक्स में काम हुआ है उसकी अचीवमेंट अनपैरेलल्ड है। तो जो आर्यभट्टा थे उनकी बुक थी Aryabhatiya. Aryabhatiya a text which deals with astronomy and mathematics. Indians को डेसिमल्स के बारे में पता था, स्क्वायर रूट के बारे में पता था, क्यूब रूट के बारे में पता था और उनको अर्थ के रोटेशन के बारे में पता था और लेंथ ऑफ द ईयर के बारे में भी पता था। और फर्स्ट एस्ट्रोनॉमर थे आर्यभट्टा जिन्होंने साइंटिफिक एक्सप्लेनेशन दिया एक्लिप्सेस के बारे में। उनको ट्रिग्नोमेट्री की भी जानकारी थी। तो आर्यभट्टिया आर्यभट्टा की इंपॉर्टेंट बुक है, आपको याद रखना चाहिए। फिर आते हैं वराहमिहिर। वराहमिहिर की पंच सिद्धांता, बृहत जातका, बृहत संहिता, ये सब इंपॉर्टेंट है। वराहमिहिर भी एस्ट्रोनॉमर, एस्ट्रोलॉजर और मैथमेटिशियन थे और ये नवरत्न में से एक थे चंद्रगुप्त विक्रमादित्य के, तो इनकी भी वर्क काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और गुप्ता इंस्क्रिप्शन जो इलाहाबाद में है उससे मैंने आपको बताया कि डेसिमल सिस्टम, इंडियंस को डेसिमल सिस्टम के बारे में पता था, ये पता चलता है। फिर आते हैं रोमक सिद्धांता, ये एस्ट्रोनॉमी के बारे में, और कुछ वर्क्स आपको जैसे कि महाभास्कराया और लघु भास्कराया भास्करा के वर्क आपको देखने को मिलेंगे। तो ये थी मैथमेटिक्स और एस्ट्रोनॉमी की बात। और प्लस Gupta Period में मेटलर्जी भी काफ़ी एडवांस नॉलेज थी मेटलर्जी के बारे में। कैसे? जो आयरन इंस्क्रिप्शन है मेहरौली में, आयरन इंस्क्रिप्शन एट मेहरौली, इससे पता चलता है आज तक उसमें जंग नहीं लगा। तो आयरन इंस्क्रिप्शन जो है वो कितना एडवांस्ड आयरन पिलर होगा, कितना मेटलर्जी की एडवांस जानकारी होगी, इससे हमें पता चलता है। सुश्रुत की सुश्रुत संहिता सर्जरी से जो डील करती है, फिर धन्वंतरी की नॉलेज ऑफ आयुर्वेदा है, तो medicine, astrology, astronomy, mathematics, metallurgy, इन सब में ये जो अचीवमेंट थी Gupta Period की ये अनपैरेलल्ड है। ये भी वन ऑफ द रीजन है कि इस एज को Golden Age कहा जाता है। अब देखते हैं इतने बड़े एम्पायर का फॉल कैसे हुआ। तो ये मैंने डिटेल में डिस्कस किया है, फिर से रिपीट कर दे रहा हूँ। हुनास का invasion one of the reason था। स्कंदगुप्त तक तो उन्होंने रिपेल कर दिया, लेकिन उसके बाद weak successor, weak Gupta rulers की वजह से हुनास का अटैक बढ़ता चला गया और Gupta Empire वीक होता चला गया। फिर यशोधर्मन का रूल जो कि बहुत ज़्यादा दिनों तक नहीं चला, वो भी एक सीवियर ब्लो था Gupta Empire को। और तीसरा रीज़न है कि बहुत सारे फ्यूडेटरीज का राइज हुआ, जैसे थानेसर के फ्यूडेटरीज, वल्लभी की फ्यूडेटरीज, ये सब फ्यूडेटरीज जो हैं वो इंडिपेंडेंट होती चली गई और Gupta Empire का डिसइंटीग्रेशन होता चला गया। और जो लॉस हुआ वेस्टर्न इंडिया का वो भी इनको इकोनॉमिकली वीकर बना दिया। लैंड ग्रांट्स की वजह से पहले ही ये वीक होते चले गए थे। तो ये सब रीज़न है इतने बड़े एम्पायर का डाउनफॉल हुआ। तो होप करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। ऐसे ही वीडियो देखने के लिए चैनल को SUBSCRIBE करें। वीडियो यहाँ तक देख लिया तो लाइक ज़रूर करें। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए कीप लर्निंग एट जय हिंद।